बिसमिल्ला इरह्मान इरहीम, मैं जैका कैपी के से बोल रही हूँ आज मैं आलू और चिकन की कटलस बनाना से खा रही हूँ इनकी ही जिन चीदों की ज़रूरत है उसमें फोर चार मीडियम साइज ब्रेट क्रम्स ब्रेट के मैंने ब्रेट क्रम्स बना लिये हैं दो टेबल स्पून क्रश्ट लाल मिर्चे, धन्या, पुदीना और नमक, नमक हस्बेजाय का डाल सकते हैं इसमें दो टेबल स्पून सफेज जीरा और एक टेबल स्पून थाइम मैंने रखा वाए इसमें तीन मीडियम साइज के प्यास बारी काट लिया है आदा किलो चिकन, उसको मैंने नमक लाल मिर्च दाल के उसको धुआ दे दिया है डेट किलो आलू उबाल के मैंने मेश कर दिये हैं अब हम लोग सब चीजों को अकठा कर रहे हैं अब हम लिक्स करके और टिक्या बना के तल कि आपको दिखाएंगे अब हम लिक्स करके और टिक्या बना लिए है इसको आम तलेंगे आवरी फंको अब मैंस को तलेंगे अब मैंस को तलेंगे यह ब्रेटकरम की वज़े से तूचते नहीं है इसमें जरूर ब्रेटकरम मिलाया करें अब मज़ी से ज्यादा मसाले डालना चाहती तो और भी आप डाल सकती है यह आपकी मज़ी पे है इसको बहुत कम तेल में प्राइब करें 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 आपक्कारम करें यह दूचार मैं अब्टार बड़ें कर सिरूआ sì?, नहीं नहीं भीं कि अधनों सणियू पत्तों सिरूपतों कि अच में किकल्ऑ जना हुआ कर दोलंगर Histanna कि अधर उसो Papi अब यह फ्राई हो रहे हैं अगर आप चाहें तो इसमें अद्रग भी बारी काके डाल सकती है और भी आपकी मर्दी से कुछ भी बिलाना चाहे का आप मसाला वावेरा तो भी मिला सकती है वेकिन हम लोग इस पर से बनाते हैं अभी आलू के कटलस तयार हो गये हैं तो मैटो केचप के साथ कोई अभी आपकी मिला बारी आपकी मिला अभी आपकी मिलाना पर से आपकी मिला करदे हैं अगर मेरी रसिपी आपको पसंद आती है तो आप जायका केपी के को लाइक करें और मेरी यूट्यूब चैनल के जायका केपी के को सब्सक्राब करें शुक्रिया जी अला आफिस